और बड़ी खबर आपको बता दें, तेजी से भारत की ओर बढ़ रहा बिपरजॉय तूफान से पहले समंदर में हाई टाइड भी देखने को मिला। गुजरात के कई हिस्सों में आंधी और बारिश इस वक्त जारी है।
तो कई हिस्सों में रेड अलर्ट है। तेजी से भारत की ओर बिपरजॉय बढ़ रहा है। तूफान से पहले समंदर में हाई टाइड्स अब नजर आनी शुरू हो चुकी हैं। गुजरात के कई हिस्सों में आंधी और बारिश का दौर, यानी कि तूफान के टकराने से पहले का जो असर है वो नजर आना शुरू हो गया है। अलग अलग क्षेत्रों में ये नजर आ रहा है। खासतौर पर कच्छ और सौराष्ट्र में इसका असर दिखना शुरू हो गया है। गुजरात के कई हिस्सों में आंधी और बारिश का दौर, और zee news के रिपोर्टर्स आपको पल पल की जानकारी दे रहे हैं ग्राउंड से। और ये तस्वीरें आप देखिए, ऊंची ऊंची लहरें वहां पर उठ रही हैं और
एहतियातन तमाम कदम उठाए गए हैं। रेस्क्यू ऑपरेशन भी पहले चलाया गया, लोगों को यहां से हटा लिया गया है, लगातार अलर्ट किया जा रहा है। इस वक्त स्टूडियो में हमारे साथ फॉर्मर मेंबर एनडीएमए major general doctor JK Bansal ji आए हुए हैं। बहुत स्वागत है सर आपका। और इस बिपरजॉय तूफान को लेकर के, खास करके रेस्क्यू को लेकर के, जैसे एनडीआरएफ एसडीआरएफ ने भी तैयारियां की हुई हैं या कोस्ट गार्ड की तैनाती की गई है, इसको लेकर जरा विस्तार से आप जानकारी दीजिए कि ऐसे सिचुएशन को कैसे हैंडल करते हैं।
देखिए, जो साइक्लोन है उसको हैंडल करने के लिए प्रिपेयर्डनेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब मैं एनडीएमए में था तो 2006 में हमने एक नेशनल गाइडलाइंस बनाई थी, how to prepare and उसको हैंडल कैसे करना है। इसमें सभी स्टेक होल्डर्स थे और उनको ध्यान में रखते हुए क्या था। तो ज़्यादातर ये होता है, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो होती है उसकी प्रिपेयर्डनेस, वो मैपिंग है एरिया का कि कहाँ पर इफेक्ट हो सकता है। उस मैपिंग को देखते हुए पहले अभी इवैक्यूएशन हो चुका है, जो पुराना एक्सपीरियंस है उससे लेसन लर्न होता है। जैसे कि 1999 में अक्टूबर के महीने में जो सुपर साइक्लोन आया था उड़ीसा का, उसके दौरान में इवैक्यूएशन नहीं हुआ तो उसमें 15,000 कैजुअलिटी हुई थी। लेकिन अभी कुछ दिन से, कुछ समय से जब ऐसी कोई घटना होती है तो पहले इवैक्यूएशन हो जाता। तो हमें जो एनडीआरएफ की टीम है उन्होंने इवैक्यूएट कर दिया है। 10 किलोमीटर जो कोस्टल लाइन से तक के लोग थे उनको इवैक्यूएट करके शेल्टर्स में सेफ जगह पे ले जा गया। ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। और इसके अलावा जो एनिमल्स हैं उनको बचाया जा सकता है। जो फिक्स स्ट्रक्चर्स हैं, जैसे जो भी कितनी रोड्स हैं या कोई पोल्स हैं, तो उनके बारे में तो कुछ किया नहीं जा सकता। तो अब जो इम्पोर्टेंट चीज़ वो है कि उनको शेल्टर में मेंटेन किया जाए। सबसे चीज़ जो मैंने देखी है, अभी मैं टीवी में भी देख रहा था, कि कुछ जो वहाँ के रहने वाले हैं उनका अपनी जगह से लगाव है और उस जगह को छोड़ना नहीं चाहते, और उसमें से जो घर का मुखिया है वो जाके देखने की कोशिश कर रहा है, तो वो चीज़ ना की जाए, क्योंकि जब वो लैंड पे आके हिट करेगा तो वो किसी भी समय चपेट में आ सकते हैं। तो प्रिपेयर्डनेस में जो सबसे बड़ी बात अभी ये है कि जो लैंड पे अभी जहाँ पे इनको शेल्टर में शिफ्ट किया गया है वहाँ पे तेज़ हवाएं आ सकती हैं, बारिश आ सकती है, जो बाहर लोग जाएंगे उसमें उससे बचाना है, और जो वहाँ उनका अच्छा सा खाने का पीने का मेडिकल का अरेंजमेंट ऑलरेडी हो चुका है। उसके लिए हेल्थ मिनिस्टर जो हैं उन्होंने डायरेक्ट उसका चार्ज लिया हुआ है कि वहाँ पर हर तरह की फैसिलिटीज़ होनी चाहिए। उस शेल्टर के अंदर में कोई प्रेग्नेंट वीमेन भी हो सकते हैं, कोई डिलीवरी भी हो सकते हैं। इन चीज़ों को देखते हुए पूरी तैयारियाँ हैं। जहाँ तक एनडीआरएफ की है, एनडीआरएफ की टीमें बिल्कुल अलर्ट हैं, उनके पास में हर तरह के इक्विपमेंट होते हैं, जो हर तरह के इक्विपमेंट होते हैं उसको देखते हुए वो जो है अपना वहाँ पे हर तरह की तैयारियाँ हैं।
जी,
जी,
बहुत शुक्रिया सर ये तमाम जानकारी देने के लिए।
और कुछ और जानकारी हम आपको ग्राफिक्स के जरिए भी दिखाएंगे इस खतरे से जुड़ी हुई, क्योंकि ये अपडेट आप तक पहुंचाना बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है। गुजरात की ओर तूफान बिपरजॉय बढ़ रहा है। बिपरजॉय तूफान से जुड़े ये बड़े अपडेट्स आपको बता दें, जखाऊ से 170 किलोमीटर दूर है तूफान, लेकिन असर इसका दिखना शुरू हो गया है। गुजरात में 74,000 से ज्यादा लोगों को शिफ्ट किया जा चुका है। जैसे कि अभी हमें सर भी बता रहे थे कि बहुत ज़रूरी होता है कि टाइमली इवैक्यूएशन, अगर ऐसा ना हो तो बड़ा नुकसान हो सकता है। जो पिछले साइक्लोन में जिस तरह हमने देखा था 15,000 कैजुअलिटीज की, जैसे सर बात बता रहे हैं, अगर टाइमली इवैक्यूएशन नहीं होता तो बड़ा नुकसान हो सकता है। और इसी के मद्देनजर तैयारियां पूरी की जा चुकी हैं। हाई अलर्ट पर इस वक्त तमाम एजेंसियां हैं, सरकार प्रशासन एक्शन मोड में इस वक्त इस खतरे से निपटने की तैयारी में है।
Zee News.